ठीक आपके अपने चैनल Ranjan study Centre पर आज हम सभी वीडियो अपडेट लेकर आए हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी को जुड़ा जुड़े हुए अपडेट को लेकर। तो एसएससी ने स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने SSC MTS के लिए एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने के लिए लिंक जो है अपलोडेड कर दिया है। तो जिन सभी कैंडिडेट ने SSC MTS 2023 के लिए अप्लाई किया था, वे सभी कैंडिडेट अपना अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं, साथ ही साथ एग्जाम डेट और सिटी चेक कर सकते हैं। तो आज मैं इस इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा, साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि एडमिट कार्ड कब जारी किया जाएगा। अगर चैनल पर नहीं जुड़े होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले आप लोग एसएससी की वेबसाइट पर जाइएगा, गूगल पर जाकर एसएससी लिखेंगे तो इस तरह का पेज आपका ओपन हो जाएगा। ये एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट पे आने के बाद आप सभी का एडमिट कार्ड वाले लिंक पे क्लिक करेंगे। जैसे ही एडमिट कार्ड वाले लिंक पे क्लिक करते हैं आपको एक नया पेज ओपन हो जाएगा। वो पेज आपको इस तरह शो होगा जहां पर हर रीजन का, हर क्षेत्र का नाम है, एसएससी के हर रीजन का नाम है। तो आप जिस भी रीजन से जुड़े होंगे उस रीजन वाले लिंक पे क्लिक करना है आपको। जैसे मैं ईस्टर्न रीजन से हूँ तो मैं ईस्टर्न रीजन वाले लिंक पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही इस लिंक पे मैं क्लिक करता हूँ अब ये नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे ही इस वाले पेज पे आप लोग जाएंगे तो इस वाले पेज पे देख पाएंगे कि download admit card, download admit card CGL, CHSL, फिर यहाँ पे stenographer C N D, G E, C A P F, constable G D, G S T other, selection post and department. तो SSC MTS बोल के कोई वेबसाइट नहीं दिया है, तो आप लोग अदर वाले लिंक पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके पास इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, इस तरह का पेज ओपन होगा जहाँ पे multitasking non staff, non technical staff and havildar C B I C and C B N examination 2022 ऊपर में लिखा हुआ क्लियरली नो योर स्टेटस। अभी यहाँ पर नो योर स्टेटस शो कर रहा है, तो आप सभी अपना अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर डायरेक्ट ये वाला जो सम है उसे जोड़कर बताइएगा कितना है, उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपका पेज ओपन हो जाएगा। नहीं तो कैंडिडेट अपना केवल नाम भरिए, अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कीजिए और ये जो सम है उस सम को यहाँ पे कीजिए, उसके बाद नेक्स्ट कीजिए। तो यहाँ पर आपको एक पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आप सभी कैंडिडेट अपना अपना रोल नंबर देख पाइएगा, अपना नाम, अपने पिता का नाम, अपना date of birth, exam city और टाइम देख पाइएगा। तो उम्मीद है आप सभी को जो है ये प्रोसेस मैंने जो बताया वो समझ में आया होगा। अगर नए जुड़े होंगे चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा चैनल को, क्योंकि इसी तरह के ज़रूरी अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आए जाते हैं इस चैनल पर। साथ ही साथ जितने भी गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसीज आती है उन सभी से रिलेटेड अपडेट भी आपको हमारे चैनल पर मिलती है। साथ ही साथ इसकी तैयारी के लिए कुछ ना कुछ वीडियो अपलोड भी आपको मिल जाएगा चैनल पर, तो चैनल पर विजिट कीजिएगा। धन्यवाद आपका।